Hello guys, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे खास tips and tricks लेके आए हैं जिन्हें हम यूज़ करके अपने काम को आसान कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। और देखिए, पहली tips हमारी होगी बोतल को लेके। और इस तरह की जो बोतल होते हैं नए होते हैं तो अच्छे से ये रहता है, लेकिन जब ये पुराना होने लगे तो यहाँ से ये देखिए पानी लीकेज होता रहता है और फिर हमें प्रॉब्लम होती है पानी डालने में। तो देखिए हम क्या करेंगे कि एक हम रबड़ बैंड ले लेंगे और इसके मुंह के ऊपर देखिए हमें इस तरह से लगा देना है। इससे ये होगा कि आपका पानी बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा और बोतल अच्छे से देखिए देखिए इस तरह से फिक्स हो जाएगी। तो ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है। इस तरह से आप कोई से भी बोतल में अगर पानी लीकेज होता है तो यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगली टिप हमारी देखिए ब्रेड को लेके होगी। जब भी हम ब्रेड का यूज़ करते हैं तो ये इतनी सी बच जाती है, तो हम क्या करते हैं बचने के बाद इस तरह से करके पैकेट को फ्रिज में रख देते हैं। इससे क्या होता है कि ये पैकेट खुल जाता है और ब्रेड क्या है अच्छे से फ्रेश नहीं रहती है, सूख जाती है। तो देखिए आपको क्या करना है, इस तरह से आपको मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद जो ये ऊपर का जो पार्ट है इसको हमें देखिए इस तरह से फोल्ड कर देना है, इस तरह से। तो इससे ये होगा कि ये पैकेट खुलेगा नहीं और अच्छे से ये बना रहेगा, तो ये ब्रेड भी ताज़ा रहेगी, ना सूखेगी। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते जाइएगा। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। और अगले tips हमारे देखिए बहुत ही यूज़फुल है। तो क्या होता है कि सभी के पास इस तरह के कार्ड होते हैं शादी के, और वो हम इकट्ठा करते रहते हैं करते रहते हैं तो बहुत सारे हो जाते हैं। और देखिए हमें समझ में नहीं आता है कि इसका हम कैसे यूज़ करें। तो आपको क्या करना है, एक साइड का ये पार्ट कट कर लेना है। कट होने के बाद देखिए नीचे से मैंने ये फोल्ड करके और साइडों में थोड़ा थोड़ा मैंने कट कर लिया है तीन इंच में। तो कट होने के बाद देखिए अब हम क्या करेंगे कि दोनों साइड में हमें देखिए फेविकोल लगाना है। और लगाने के बाद देखिए इसको हमें अच्छे से अंगुली से करके इस तरह से और इसको हमें चिपका देना है। देखिए इधर अच्छे से इस तरह से कर लेना है अंगुली से प्रेस करके, ताकि ये क्या है फिनिशिंग के साथ लग जाए और अच्छे से पेस्ट हो जाए। देखिए तो इस तरह से करने के बाद अब आपको क्या करना है कि थोड़ी देर आपको ऐसे ही रखना है पाँच मिनट के लिए, तो ताकि क्या ये अच्छे से सूख जाए।
और
देखिए ये सूख के तैयार है। और अब हम देखिए ऊपर की साइड में हमें इस तरह से गोलाई में इसको कट कर लेना है, जिससे आप वीडियो में देख रहे हो सेम आपको ऐसे ही करना है। कट होने के बाद इस तरह से कट कर लेना है दोनों को। हो गया कट। और अब हम क्या करेंगे देखिए इस तरह से करके और इसको भी देख लेंगे, अगर ये ज़्यादा है तो हम इसको भी कट कर लेंगे। तो ऊपर की साइड में हमें इतना रखना है। और इस, और अब हमें देखिए ऊपर की साइड में इस तरह से शेप बनाना है। देखिए इस तरह से बनाना है और इस तरह से इस साइड में भी बना लेंगे।
बनाने के बाद जो भी ये बड़ा छोटा है इसको हम अच्छे से सही कर लेंगे। तो इस तरह से हमें इसको भी सही कर लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे जो भी वीडियो डाले वो आपके नोटिफिकेशन में आए और सबसे पहले आप मेरे वीडियो को देखें। तो देखिए इस तरह से हमें कट कर लेना है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हो। और कट होने के बाद देखिए अब हम इसको क्या करेंगे, इस तरह से इसको प्रेस कर लेंगे और अंगुली से देखिए इस तरह से, ताकि क्या है ये अच्छे से सेट हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इस तरह से देखिए शादी के जो कार्ड बचे होते हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं देखिए क्या लगाने वाली हूँ, यहाँ पे मैं गणेश जी की जो मैंने कार्ड से ही निकाली थी तो वही मैं लगा रही हूँ। आप चाहे तो इस तरह के कोई भी पीस लगा सकते हो या फिर आप बटन स्टोन कुछ भी यहाँ पे लगा सकते हो डेकोरेट के लिए। तो इस तरह से देखिए हमें यहाँ पे ये फिक्स कर देना है और मैं फेविकोल लगा के और इसको अच्छे से यहाँ पे पेस्ट कर देती हूँ। अब आप देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा इसका लुक आया है, सेम मार्केट के जैसा ही बना है देखिए। और कार्ड से देखिए मैंने और भी बनाए हैं देखिए। तो इसका हम कैसे यूज़ करेंगे, तो क्या होता है किसी की शादी होती है, दूल्हा दुल्हन को हम देते हैं तो हम मार्केट से इस तरह के पैसे डालने के लिए लेके आते हैं। तो हम ये देखिए घर पे बना सकते हैं और आप चाहे तो बड़ा छोटा जितना भी आपको चाहिए उसके हिसाब से आप बना सकते हो। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। इस तरह से देखिए आप शादी के कार्ड जो पड़े होते हैं उनका इस तरह से यूज़ कर सकते हो और बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं। अगर हम सीधा पैसे देते हैं तो देखने में अच्छे नहीं लगते हैं, लेकिन देखिए इस तरह के जो लिफाफे होते हैं वो हम बना के और अगर हम देंगे तो देखने में भी सुंदर लगते हैं और देखिए हम घर पे भी बना सकते हैं। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। और अगले tips हमारे देखिए केसर को लेके होगी। और क्या होता है कि नए केसर होते हैं तो अच्छे से काम करते हैं, लेकिन जब ये पुराना होने लगे तो इसकी धार कम हो जाती है। और फिर क्या होता है कि कोई भी चीज़ हमें कद्दूकस करनी हो, जैसे गाजर कुछ भी प्याज वगैरह कुछ भी अगर कद्दूकस करना हो तो अच्छे से नहीं होता है। तो इसके लिए देखिए एक छोटी सी tips दूँगी फ्रेंड्स। आपको क्या करना है कि कप ले लीजिएगा और कप को देखिए आप उल्टा करके इस तरह से किसोगी तो इससे क्या होगी, इसकी धार बन जाएगी। तो इस तरह से आप चाहे तो चाकू की कर सकते हो या फिर कोई भी कैंची की भी कर सकते हो। कप को देखिए आपको उल्टा रख लेना है और चाकू की अगर धार कम है तो आप इस तरह से करिएगा, बहुत ही अच्छे से इसकी धार बन जाएगी और बहुत आसानी से देखिए। तो ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है, एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है ये वाला तरीका। मैंने अपने घर पे भी ये ट्राई किया था, बहुत ही अच्छे से चाकू की धार भी बनी थी और हम चाहे तो कैंची की भी बना सकते हैं। और आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये देखिए साफ भी हो गया है, जो भी जंग लगा हुआ था वो भी निकल जाता है इससे। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं। और अगले tips हमारे देखिए बहुत ही यूज़फुल है। तो क्या होता है कि हम कथा करते हैं, कहानी पढ़ते हैं तो उस टाइम हमें पता होता है कि हमने इतनी पढ़ी है, लेकिन बाद में हम पढ़ते हैं वापस से तो हमें पता नहीं होता कि हमने कहाँ तक पढ़ी है। तो इसके लिए देखिए मैं एक छोटी सी tips देना चाहूँगी। तो देखिए इसके लिए हमें क्या करना है, आप चाहे तो कोई भी मोली का आप टुकड़ा ले सकते हो या फिर आप देखिए रबड़ बैंड ले सकते हो। तो इसमें आप देखिए इस तरह से लगा दीजिएगा और अब आप क्या है इसको बंद करोगे तो आसानी से पता हो जाएगा कि आपने कहाँ तक पढ़ी है।
तो आपको
तो ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है, इस तरह से हम कोई भी चीज़ लगा के इसको कर सकते हैं। तो अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो चलिए अगले tips को देख लेते हैं और अगले tips भी हमारी बहुत ही यूज़फुल है।
तो देखिए
देखिए गुड़ को लेके होगी और गुड़ हम मार्केट से लेके आते हैं तो अच्छे से ये फ्रेश रहता है, कलर भी देखिए इसका एकदम अच्छे से रहता है। लेकिन थोड़े दिन बाद में हम अगर घर में रखें तो ये एकदम सांवला सा हो जाता है, खट्टा भी लगता है। तो देखिए आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताऊंगी जिससे आपका गुड़ बिल्कुल भी सांवला नहीं पड़ेगा। और आपको क्या करना है, ये जो घेवर के डब्बे होते हैं तो मैं देखिए इसको नहीं फेंकती हूँ, खाली करके इसको रख देती हूँ और जब भी इस तरह के जो गुड़ होते हैं वो मैं इसके अंदर रख लेती हूँ। और इस तरह के डब्बे में अगर आप गुड़ डाल के रखोगे तो आपका गुड़ कभी भी सांवला नहीं पड़ेगा। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल तरीका। अगर आपको ये वाला तरीका पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह की वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, जिससे जो भी वीडियो डाले वो आपके नोटिफिकेशन में आए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching my video.